शिवसेना ने मुंबई की चार सीटों पर अपने उमिद्वार भोशित कर दिये हैं और मेरी जो जानकारी है पांचवे सीट के उमिद्वार भी वो कल पर सोत भोशित कर दें मतलब मुंबई की छे सीटों में से पांच सीटों पर शिवसेना लड़ेगी और एक सी, खैराथ की तरह कॉंगरेस के लिए छोड़ दी गए ये पूरा जो फैसला है कॉंगरेस पार्टी को मुंबई में दफन करने वाला फैसला है मैं इस फैसले का मिश्यिएद कर रहा हूं इसमें शिबसेना का नत्यतों का भी मिश्य्यद कर रहा हूं और कॉंग्रिस करनेतितों ने जिसने नेगोसेशन में हिस्सा लिया वो लूग नेगोसेशन صही डंग से नहीं कर पाए इसकी भी निंदा करता हो जिसने कर रहा हूं शिवसना ने जो अमिद्वार भोषिद किया है उत्तर पश्छिन के लिए आरोप है वह है कोविड के जमाने में जो मुंबई के गरीब प्रवासी मजदूरों को मुप्त भोजन कराने की जो योजना थी उस योजना में से कॉंट्रेक्टर्स often दलाली ली कि जो खिचरी सप्लाई की गई ती उस्कुषडी सप्लाईर से उन्होंने दलाली खाई है जिसकी छानबीन हो रही है और ऐसे खिचडी चोर उमिद्वार को शिवसिना ने हमारे सर पे थोपा है हम इसका सरासर विरोध करते हैं कम से कम मैं ऐसे खिचडी चोर उमिद्वार के लिए काम नहीं करूँगा कि मैं आज भोशना कर रहा हूँ दूसरी बात कवरेश्अक पार्टी का नत्यत्त वर्वर्व जो हमेशिचा भरहस्टाचार के मुद्दे पर हाई-ज्य PUBG लेटे हैं हमेशा एक हाई-ई-बॉरल ग्राउंड जिसको हम कहते हैं वो ग्राउंड लेते क्या इस नित्यत्यु को यह नहीं दिखा कि हमारे छेत्र में जो उमिद्वार पेश कर रही है शिबसेना उस पर भरस्टाचार के आरोप हैं तो मैं अपने सिर्स नित्यत्यु से अपेक्षा करता हूँ कि ऐसे उमिद्वार के संदर्व में वो निश्चित तोर पर आपत्ति धर्ज करेंगे और उनका जो एक हाई मुरल ग्राउंड है ब्रस्टाचार के संदर्व में जिसको लेकर के सदा हमारी तरफ से बयानवाजी हो कि उसको लेकर के भूमिकास पस्टू clients तीसरी बात सब्से महत्पूर बात है कि हमामारा जो नत्त्य वह उसको चिंता नहीं रहे घूर जो मुमबई में आप कुण्रे से धाहर करता है요 कांग्रेस का स्थाप्ते नित्यत्ह है उस नित्त्युक्य कोई शायद की चिंता नहीं रह गई पिछले 10 दिनों से 15 दिनों से मेरे से किसी की कोई बातचित नहीं हुई है किसी ने एक बार भी नहीं पूछा कि आपकी क्या पेक्षा है और आपके पेक्षा पूरा करने में हम क्या कर सकते हैं अगर ये नहीं कर सकते हैं ऐसा मान कर चला जा रहा है नित्यतों के तरफ से कि जिसको जो करना है करे हम किसी की चिंता नहीं करते हैं तो मेरा मुद्धा ये है कि एक तरफ कॉंगरिस का नित्यतो पूरे देश में न्याय पर आधारी के एक होसना पत्र जारी कर रहा है और हिंदुस्तानी समाज के अलग-अलग वर्वों को न्याय दिलाने की बात कर रहा है ठीक उसी वक्त उसके अपने कारकरताओं के साथ न्याय हो रहा है कि नहीं उसके अपने जो स्थापित नत्यत्तों है उनके उपर कोई अन्याय हो रहा है कि ने इसके चिंता नहीं